जय हिंद दोस्तों, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आप सभी बच्चों का स्वागत है। इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर सिक्स त्रिभुज Triangle का ये हमारा पार्ट नंबर फिफ्टीन है। इसमें हम Exercise 6.2 का क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट करेंगे। ठीक, तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि पेज नंबर 143 पर दिया हुआ है बुक पर। चलिए तो पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। ए बी सी डी एक सबलंब है, सबलंब है अर्थात ट्रेपीजियम है। क्या है? ट्रेपीजियम, जिसमें ए बी पैरेलल है डी सी के, ए बी पैरेलल है डी सी के अर्थात समांतर है, तथा इसमें इसके विकर्ण विपरीत परस्पर बिंदु ओ, इसके जो विकिर विकर्ण हैं अर्थात डायगोनल हैं, वो बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। ठीक, दर्शाइए अर्थात प्रूफ करना है क्या, A O upon B O equal to C O upon D O. ये हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो चलिए प्रूफ करना शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको इतना आपको समझ में आ गया ना कि क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ है और क्या पूछ रहा है। ठीक, तो चलिए हम समझना शुरू करते हैं कि ये क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। तो समझिए दिया क्या क्या है। ए बी सी डी एक सबलंब है अर्थात ट्रेपीजियम है, इसमें A B parallel to C D है, ए बी जो है पैरेलल टू सी डी है, और विकर्ण अर्थात डायगोनल ए सी तथा बी डी, बी डी एक दूसरे को बिंदु ओ, बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं अर्थात इंटरसेक्ट कर रहे हैं। ठीक, तो सिद्ध हमें करना है, प्रूफ करना है हमें A O upon B O equal to C O C O upon E D O, C O upon D O. ठीक, ये हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन करेंगे अर्थात रचना करेंगे। ठीक, तो वहां से क्या होगा, बिंदु क्या करना है, हमें रचना क्या करना है, बिंदु ओ से, जो ओ बिंदु है हमारा, से ए बी के पैरेलल हमें खींचना है, ए बी के पैरेलल खींचना है ई ओ, ई ओ ए मतलब बिंदु ओ से हमें एक पैरेलल लाइन खींचना है। किसके पैरेलल लाइन, ए बी के पैरेलल लाइन हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक, समझ में आ गया। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उसमें रिजल्ट क्या निकलेगा, जब हमने ये कंस्ट्रक्शन किया तो रिजल्ट क्या निकला कि A B parallel to E O है, A B parallel to E O है, जो हमें हमने अभी रचना की है। ठीक, तो ये पहला इक्वेशन हो गया। दूसरा इक्वेशन हमारा दिया हुआ है क्या, A B parallel to C D, A B parallel to C D. ठीक, तो ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो समीकरण एक और समीकरण दो मिला के क्या हो जाएगा, अर्थात जब ये इसके पैरेलल है और ये ये मतलब पहला पॉइंट क्या है, ये इसके पैरेलल है, दूसरा पॉइंट क्या है, ये इसके पैरेलल है, तो हमेशा इन दोनों के हिसाब से क्या हो जाएगा कि ये इसके पैरेलल हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार जैसे A इक्वल टू बी बोलूं और B इक्वल टू सी बोलूं, तो आप कह सकते हैं जब ये दो कंडीशन दिया हुआ हो तो आप कह सकते हैं कि A इक्वल टू सी भी होगा, ये जरूरी है। उसी प्रकार यहाँ पे जब ये इसके पैरेलल है और यही इसके भी पैरेलल है तो ये भी इसके पैरेलल होगा। ठीक, तो ये हमारा समीकरण वन और टू मिला के E O, E O parallel to हो जाएगा सी डी के। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। अर्थात कह सकते हैं कि ये तीनों आपस में एक दूसरे के क्या हैं, पैरेलल हैं, अर्थात समांतर हैं। ठीक, अब पहला पॉइंट, Triangle कौन सा लेते हैं, A B D, triangle A B D, ये वाला Triangle हम लेते हैं। तो वहां से क्या हो जाएगा, जब हमने ये वाला Triangle लिया तो इस Triangle के अनुसार हमारा ए बी इस ई ओ के पैरेलल है, ए बी ई ओ के पैरेलल है। जब ए बी ई ओ के पैरेलल होता है तो हमारा क्या होता है, ये जो रेशियो होते हैं वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अर्थात प्रमेय अर्थात थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, A E upon E D, A E, A E upon E D equal to हो जाएगा B O upon D O. ठीक, तो ये हमारा पॉइंट नंबर फोर हो जाएगा, अर्थात इक्वेशन नंबर फोर। यहाँ तक समझ में आ गया। अब यहाँ से लेंगे दूसरा, दूसरा Triangle कौन सा लेते हैं, Triangle A D C, कौन A D C. ये जब दोनों Triangle लिए तो इसमें भी ये जो है ये वाला लाइन ई ओ इसके पैरेलल है इस वाले Triangle में, कौन से, ए डी और सी, इस Triangle में हमारा ई ओ पैरेलल हो जाएगा सी डी के। ठीक, जब ये पैरेलल होता है तो बाय द थ्योरम क्या हो जाएगा, A E, A E upon E D, A E upon E D equal to A O upon C O, A O upon C O. ये दोनों रेशियो क्या हो जाएंगे, अनुपातित हो जाएंगे, अर्थात बराबर हो जाएंगे। ठीक, तो ये रेशियो क्या हो जाएगा, इक्वेशन नंबर फाइव कहला जाएगा। तो समीकरण फोर और फाइव, समीकरण फोर और फाइव के अनुसार क्या हो जाएगा, इसमें भी A E upon D E, ए ई अपॉन जो ई डी है इस वाले इक्वेशन में भी है और हमारा इस वाले इक्वेशन में भी है। ठीक, तो जब ये दोनों बराबर होते हैं तो हमारे ये और ये भी क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो वहीं पे हो जाएगा A O upon C O, A O upon C O equal to हो जाएगा B O, B O upon D E, D O. ठीक, ये आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो इसे हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कर देंगे, ट्रांसफर कर देंगे। तो हम बी ओ को इधर ले आएंगे और सी ओ को इधर ले आएंगे, कोई चेंजेस नहीं होगा, क्वेश्चन में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। ठीक, तो क्या हो जाएगा, A O upon B O equal to C O upon D O. ये हमारा क्या हो जाएगा, अल्टरनेट, अल्टरनेटिव एकांतरानुपात लगाने पर क्या हो जाएगा, ये हमारा प्रूफ हो जाएगा। तो इस पॉइंट को एक बार और अच्छे समझाते हैं। देखिए जैसे हमें इसमें से ये जाना है तो आप क्या कहें, हैं, ए ओ अपॉन सी ओ हो जाएगा equal to B O upon D O है। तो आप क्या कीजिए, सीधे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो क्या हो जाएगा, ए ओ इंटू डी ओ बराबर B O into C O हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। तो आप क्या कीजिए कि डी ओ को क्या कर दीजिए, इधर ले आइए और सी, बी ओ को इधर ले आइए। तो क्या हो जाएगा, A O upon A O upon B O को, ए, क्या कहते हैं हम, बी ओ को क्या किए, इधर ले आए। तो क्या हो जाएगा, ये अपॉन में जाएगा तो बी ओ, और यहाँ पे बचा क्या है, सी ओ। तो यहाँ पे क्या, इसको हम इधर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, डी ओ। तो यही चीज़ हो गया। तो बस वही चीज़ करना है। तो उसको हम क्या कहेंगे, एकांतरानुपात। ठीक, तो यहाँ पे कंप्लीट होता है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। ठीक, तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन नंबर नाइन अच्छे समझ में आ गया होगा। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। ठीक, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। नेक्स्ट वीडियो में आप यदि चाहते हैं कि नोटिफिकेशन आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारा जैसे ही अपलोड होते हैं सारे वीडियो वैसे ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि कौन सा वीडियो अपलोड हो रहा है। ठीक, तो इस चैनल पर आपको class 9th और class 10th वालों के लिए पूरी तरह से MATH क्लास की पूरा सिलेबस करवा करके उसकी प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी पेपर के पहले। ठीक, तो इस चैनल पे आप MATH के लिए बने रहिए। ठीक, आगे आपका सपोर्ट रहा तो इसी चैनल पर MATH और इंग्लिश की क्लास शुरू होगी। तो आपसे अनुरोध है कि आप सपोर्ट कीजिए। सपोर्ट करने के लिए बस आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इसे शेयर करना है, बस इतना ही। ठीक, और इसका कोई चार्ज नहीं है।
इसका कोई पैसा नहीं लगता है आपका, ठीक है ना। बस इस चीज़ से हमें खुशी मिलती है और कुछ नहीं, काम करने का और जुनून आता है और कुछ नहीं। तो चलिए यहीं पे इस क्लास को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर टेन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।